जीवन में कई बार हम बड़े बड़े परेशानियों से यूं ही निकल जाते हैं, मानो कोई है जो हमारा साथ दे रहा है। और उसी अदृश्य शक्ति को हम परमात्मा कहते हैं। इसलिए हमें सही याद रखना कि जब दुनिया साथ छोड़ दे तो वो ईश्वर आपका हाथ थाम लेता है। आंखों में पड़ा हुआ तिनका, पैर में छुपा हुआ कांटा और हुई में दबी हुई आग किसी के दिल में छुपे हुए कपट से ज्यादा भयानक होता है। खुद से बहस करोगे तो सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे, और यदि दूसरों से बहस करोगे तो और भी बहुत सारे सवाल खड़े हो जाएंगे। आज की जमाने में हर चीज महंगी हो गई है, एक इंसान ही है जो बहुत सस्ता हो गया है। अच्छे इंसान की सबसे पहली निशानी यह है कि वह उन लोगों की भी इज्जत करता है जिससे उसे किसी भी प्रकार की कोई उम्मीद नहीं होता है। न जाने कितनी अनकही बातें साथ ले जाएंगी। लोग झूठ कहते हैं कि खाली हाथ आए थे और खाली हाथ ही जाएंगे। सांसों का रुक जाना मरना नहीं है, वह हर व्यक्ति मारा हुआ है जो सही को सही और गलत को गलत कहने का ताकत नहीं रखता। इंसान ज्यादा काम करने से सफल नहीं होता, बल्कि सही तरीके से काम करने से सफल होते हैं। क्रोध में जो छोड़ जाए वह वापस लौटकर आ सकता है, लेकिन मुस्कुरा कर छोड़ जाने वाला कभी वापस नहीं आता। जब आपका वक्त खराब होता है तो लोग आपकी काबिलियत पर भी शक करने लगते हैं। किसी के साथ ज्यादा समय बिताने से आप उसकी आदतें अपनाने लगते हैं। इसलिए सोच समझकर लोगों के साथ समय बिताया करें। क्रोध के समय झुकना सीखें और गलती के समय रुकना सीखें। अगर दूसरों को दुखी देखकर आपको भी दुख होता है तो यह समझ लीजिए कि भगवान ने आपको इंसान बनाकर कोई गलती नहीं किया है। अगर आपको किसी की इज्जत नहीं करनी है तो मत करो, लेकिन चार लोगों में बैठकर कभी किसी के बेइज्जती मत करना। रिश्ते खून के नहीं होते, विश्वास के होते हैं। अगर विश्वास हो तो पढ़ाई भी अपने हो जाते हैं, और अगर विश्वास ना हो तो अपने भी पराये हो जाते हैं। पेड़ गिरने वाले फूलों के लिए परेशान नहीं होता, वह हमेशा नए नए फूलों को खिलाने में व्यस्त रहता है। जीवन भी उस चीज के लिए नहीं है जिसे हमने अब तक को दिया है, यह उसके लिए है जिसे हम अभी भी विकसित कर सकते हैं। हम अपनी सोच और संसार के मान्यता के अनुसार अपने विचार बनाते हैं, जैसे सत्य कहना धर्म है और असत्य कहना पाप। सहनशीलता धर्म है और क्रोध करना अधर्म।
जीवों पर दया करना धर्म और निष्ठुर होना अधर्म, परंतु क्या यही सत्य है? क्या कभी कभी परिस्थितियों इन आवेशों को उल्टा नहीं कर देती? करती हैं, यदि संसार में कुछ धर्म है, कुछ पुण्य है, कुछ महान है तो वह है परिस्थिति के साथ चलना। जटायु याद है, जिन्होंने रावण पर क्रोध किया था। उसे पर आक्रमण किया था, उसे वक्त जटायु का क्रोध पाप नहीं था, वह धर्म था, इसलिए अंत में उन्हें भगवान राम की गोद मिली। और कुछ ऐसे भी होते हैं, जो धर्म की हर सहनशीलता को समझकर हर अन्य को समझते हैं, और अंत में वह बाड़ों की सैया पाते हैं। यदि कोई पशु या व्यक्ति अकारण आक्रमण करें, किसी निर्दोष के प्राण लेने की चेष्टा करें तो रक्षा हेतु उसका वध करना पाप नहीं होता। वह तो समय की मांग है। यदि किसी दुष्ट की सहायता करने से सामान्य मनुष्य को कष्ट पहुँचे, पीड़ा पहुँचे तो उसे सहायता ना देना ही धर्म है। परंतु यदि क्रोध से कुछ शुभ हो तो क्रोध और दंड भी धर्म ही है। क्या आपको पता है इस संसार का सबसे बड़ा पाप क्या है? संसार का सबसे बड़ा पाप है किसी निर्बल को सतना। और संसार का सबसे बड़ा दंड भी उस निर्बल के मुख से निकली हुई हाय है। श्री कृष्ण कहते हैं कि आपने कभी लोहार को लोहा पिघलाते तो अवश्य देखा होगा। और या लोहा पिघलता है, चमड़ी से बनी हुई ध्वनकी से निकली हुई हवा से। जरा आप सोचिए, एक मरे हुए पशुओं की खाल से बनी ध्वनकी पूरे लोहे को भस्म कर सकता है। ठीक उसी प्रकार आप चाहे कितनी भी बड़े शक्तिशाली क्यों ना हो, यदि आपने किसी निर्दोष या निर्बल को सताया तो उसके मन से निकली हाय और उसका श्राप आपके जीवन को भस्म कर सकता है। लोग कहते हैं, आप जीवन में कभी अकेले खुश नहीं रह सकते, ऐसा कुछ भी नहीं है। सच तो यह है कि जीवन में अकेलापन ही हमें जीने का मूल सीखता है। अकेलापन वह एहसास है जिसे आप सबसे अलग महसूस करते हैं। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपने आप को प्यार करें। जीवन में कुछ बनना है तो अपना स्वभाव जल की भांति बनाओ, जो प्यास भी बुझाता है और बाधाओं को लांघकर अपना रास्ता भी स्वयं बनाता है। पत्थर की भांति ना बनो जो दूसरों का रास्ता भी रोक लेता है। जो झुक सकता है, वह संसार को भी झुक सकता है। अकड़ने वाले तो अधिकतर टूट जाते हैं। पता है इंसान की सबसे बड़ी कमजोरी क्या है? वह कमजोरी है अपने आप की तुलना दूसरों से करना। हमेशा याद रखिए, सफलता कभी धन दौलत नहीं देखती। वो तो सिर्फ़ मेहनत देखती है। इंसानियत आदमी को इंसान बना देती है, समय तो तराजू है, जो बुरे वक्त में अपनों का वज़न बता देता है।
खुद को ऐसा बना कि जहाँ तुम हो तुम्हें सभी लोग प्यार करें, अगर वहाँ से तुम चले जाओ तो तुम्हें सब याद करें, और जहाँ तुम पहुँचने वाले हो वहाँ सब तुम्हारा इंतजार करें। बुरा लग जाए ऐसा सच जरूर बोलो, मगर सच लगे ऐसा झूठ कभी मत बोलो। औरों के दम पर अगर उड़ कर दिखाओगे तो अपने दम पर कुछ करने का हुनर भूल जाओगे। यह तो प्रेम की गैर मौजूदगी का नतीजा है, सिर्फ एक गलती की देरी है, फिर लोग भूल जाएंगे कि तुम कितने अच्छे थे। कभी ऐसा मिला है कि प्यार हुआ, बात हुई, आदत हुई, फिर लड़ाइयां हुई, बातें बंद हुई, फिर वह छोड़ गया और हम टूट गए। लगन हर मुश्किल को आसान बना देता है, उम्मीद एक उपहार है। जब लोग आपसे कुछ उम्मीद करते हैं, इसका मतलब यह है कि आपने उन्हें आप पर विश्वास करने के कुछ कारण दिए। जो कुछ भी तुम्हारे भाग्य में लिखा है, वह अवश्य ही तुम्हें उचित समय पर मिलेगा। तुम क्यों परेशान होते हो? जो भाग्य में नहीं है वह कभी नहीं मिलेगा। तुम फिर थी परेशान हो रहे हो, जो तुम्हें मिला है उसे बिना फल की कामना किए मेहनत के साथ करो, तुम्हारा जन्म सफल होगा। जो भक्ति भाव से कर्म करता है वह जन्म विशुद्ध आत्मा है, और जो अपने मन और इंद्रियों को बस में रखता है वह सभी को प्रिय होता है, और सभी लोग उसे प्रिय होते हैं। परमात्मा के सिवाय कोई भी हमें सच्चा प्रेम नहीं कर सकता। बाकी सब रिश्ते केवल लेन देन पर निर्भर होते हैं। किसी के लिए समर्पण करना मुश्किल नहीं है, मुश्किल है उस व्यक्ति को ढूंढना जो आपके समर्पण का सम्मान कर सके। श्री कृष्ण कहते हैं, लड़ाई झगड़ा तो मनुष्य के बीच होता है, परंतु विजय केवल एक ही मनुष्य को मिलती है। जबकि समान रूप से दोनों शक्तिशाली होते हैं और दोनों व्यक्ति समान ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन सफलता केवल एक ही को मिलती है। इसका कारण क्या है? मान लो दो प्रकार के लोहे होते हैं, एक ठंडा एक गर्म। कभी सोचा है लोहकर लोहे को लोहे से ही काटता है, परंतु सदैव ठंडा लोहा ही गर्म लोहे को काट पाता है। और यही नीति मनुष्य पर भी लागू होती है। जब युद्ध होता है तो जिसके मन में ईर्ष्या होती है, जलन होती है, आक्रोश होता है, वह कम लोहे के समान है। और जिनका मन शांत होता है, जिनके मन संयम से बंधा होता है, बहुत ठंडा लोहे का समान है, और सही ईर्ष्या, जलन और आक्रोशित लोहे को काट सकता है। इसलिए यदि जीवन के संग्राम में विषय प्राप्त करनी है तो अपने मन को शांत रखें।
एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक युवक रहता था, जो तीरंदाजी में निपुण बनने का सपना देखा करता था। हर दिन बगीचे में वह एक छोटे से निशाने पर अभ्यास करता और तीर चलता। कभी उसका तीर निशाने से चूक जाता तो कभी निशाने के पास भी नहीं पहुंचता। गांव के लोग अक्सर उसका मजाक उड़ाते और कहते वह कभी अच्छा तीरंदाज नहीं बन पाएगा। लेकिन वह युवक अपने कोशिशों में कमी नहीं आने देता था। उसने ठान लिया कि वह हर दिन पहले से बेहतर बनेगा। वह सुबह में जल्दी उठता और रात में देर तक अभ्यास करता और हर तीर को ठीक से चलाने की कोशिश करता। वह अपनी असफलताओं से निराश नहीं हुआ, बल्कि उनसे सीखता था और वह खुद से सवाल करता कि उसने कहाँ गलती की और अगली बार उसे कैसे सुधारा जाए। कुछ साल बाद उसे गांव में एक बहुत ही बड़ा तीरंदाजी का आयोजन हुआ। प्रतियोगिता में अगल बगल गांव के बहुत ही अनुभवी तीरंदाज भाग ले रहे थे। लोगों को उसे युवक से उम्मीद नहीं थी, क्योंकि लोग उसे अब भी एक साधारण तीरंदाज ही समझते थे। लेकिन जब प्रतियोगिता शुरू हुई तो युवक का तीर सीधे निशाने पर लगने लगा। उसका सटीकता और कौशल देखकर सभी दंग रह गए। अंत में वह प्रतियोगिता का विजेता बना। गांव के बुजुर्गों ने पूछा, तुमने यह कैसे किया? हम तो सोचते थे कि तुम कभी सफल नहीं हो पाओगे। तभी युवक ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, अभ्यास से मैंने कभी हार नहीं मानी और हर दिन अभ्यास किया। मैंने अपनी गलतियों से सीखा और हर बार उसे सुधारने की कोशिश की। आज मैं जो हूं वह केवल निरंतर अभ्यास और धैर्य का परिणाम है। हम प्यास हमारे जीवन में किसी भी क्षेत्र में सफलता की कुंजी है। असफलताएं हमारे रास्ते में आती है, लेकिन उन्हें हम सीखने का माध्यम बना ले और लगातार प्रयास करते रहे तो कोई भी बाधा हमें रोक नहीं सकती। चाहे हमारे सामने कितना भी कठिन लक्ष्य क्यों ना, निरंतर अभ्यास और दृढ़ निश्चय के साथ हम उसे अवश्य हासिल कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना है, मिलते हैं अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जय श्री कृष्णा।